लास्ट एपिसोड में तांगसेन और कियान रैक्शवे के बीच अपने वेपन से खतरनाक फाइट चल रही थी, जिसमें दोनों ही एक दूसरे को बराबर की टक्कर दे रहे थे। और आज भी हम उसी सीन को देखते हैं जहां तांगसेन और कियान रैक्शवे के बीच खतरनाक फाइट चल रही होती है, जिसमें तांगसेन और कियान रैक्शवे दोनों ही एक दूसरे पर बराबर और पावरफुल अटैक कर रहे होते हैं। इसमें ये बताना मुश्किल हो रहा होता है कि कौन किस पर भारी पड़ रहा है, क्योंकि दोनों के अटैक्स ही बहुत तेजी के साथ हो रहे होते हैं और इन दोनों के अटैक्स इतने पावरफुल होते हैं कि आसपास का जंगल तबाह होने लगता है। अगर इस फाइट में ये दोनों अपनी सोल स्किल्स का इस्तेमाल करते और तांगसेन की सोल पावर डैमेज नहीं होती तो ये फाइट हमें इससे भी ज्यादा बेहतरीन तरीके से देखने को मिल सकती थी, क्योंकि इन दोनों की सारी स्किल्स एक से बढ़कर एक है। उस टाइम ये फाइट नेक्स्ट लेवल की होती, पर अभी के लिए यहाँ पर कियान रैक्शवे कहती है, तांगसेन के अटैक्स तो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे हैं, मुझे उसके अटैक्स को अवॉइड करने में मुश्किल हो रही है। जो कहने के साथ ही कियान रैक्शवे तांगसेन पर एक पावरफुल स्लैश अटैक करती है, जिससे एक खतरनाक एक्सप्लोजन होता है, पर तांगसेन उससे बच जाता है और कियान रैक्शवे के साथ दोबारा से फाइट करने लगता है। पर इस बार कुछ अलग होता है और तांगसेन कियान रैक्शवे को अटैक करने का बिल्कुल भी मौका नहीं देता है और लगातार उस पर अटैक करने लगता है, जो देखकर कियान रैक्शवे बोलती है, अब इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि 99 लेवल की बेबी डॉग तांगसेन से क्यों हार गई। जो कहने के साथ ही कियान रैक्शवे अपनी स्वॉर्ड से सेकंड स्वॉर्ड बाहर निकालने लगती है, जो देखकर तांगसेन हैरान होता है। और तभी कियान रैक्शवे तांगसेन पर उन दोनों से एक साथ अटैक कर देती है, जो देखकर तांगसेन उन दोनों स्वॉर्ड के अटैक को रोकने लगता है और बोलता है, इस करंट स्टेट में प्रॉमिस को तोड़कर कियान रैक्शवे को मारना मुश्किल है, इसलिए तांगसेन कियान रैक्शवे के साथ जैसे फाइट चल रही है वैसे ही फाइट करने का डिसाइड करता है, ताकि उसे कियान रैक्शवे की कैपेबिलिटी का पता चल सके, ताकि अगर उसकी फ्यूचर में कियान रैक्शवे के साथ फाइट हो तो उसका फायदा मिल सके। जो कहने के साथ ही तांगसेन बड़ी तेजी से कियान रैक्शवे पर सटीक अटैक करता है, पर कियान रैक्शवे उसे देख लेती है और उस अटैक को बड़ी मुश्किल से रोक लेती है और फिर पीछे खिसकते हुए कहती है, क्या मैं फिर से ह्यूमिलिएट होने वाली हूँ? यह कियान रैक्शवे ऐसा इसलिए कह रही होती है क्योंकि तांगसेन के अटैक लगातार पावरफुल होते जा रहे हैं। पर फिर भी कियान रैक्शवे कहती है, नहीं, ऐसा मैं कभी नहीं होने दूंगी। और तभी डार्क साइड उससे बोलती है, जीत की चाबी हमेशा तुम्हारे हाथ में रही है। और फिर कियान रैक्शवे से उसकी स्वॉर्ड लेते हुए कहती है, मैंने तुम्हें इस होली स्वॉर्ड के विड्रॉइंग की स्टोरी सुनाई ताकि तुम एक एंजल के स्टेटस को अचीव कर सको, पर असल में ये स्टोरी तो किसी दूसरे की है। जिसके साथ ही डार्क साइड उस स्वॉर्ड को दूर फेंक देती है और हमें एक अलग स्टोरी सुनाई जाती है, जहां एंजल गॉड होली स्वॉर्ड के सामने खड़ी होकर हमें बताती है, एक गॉड बनने के लिए लेवल 100 तक पहुंचने में हजारों सालों का समय लगता है, पर ह्यूमंस का लाइफ स्पैन बहुत छोटा होता है, जिससे ये गोल पूरा नहीं किया जा सकता। यहाँ मैं आप सभी को ये बता दूं, ये रियल एंजल गॉड नहीं है, ये भी कियान रैक्शवे की तरह ही गॉड बनने वाली है। अभी ये एंजल स्वॉर्ड के सामने खड़ी है और कहती है, अगर मैं इस स्वॉर्ड को हासिल कर लेती हूँ तो इसके साथ मैं और भी पावरफुल बन सकती हूँ। ये कहने के साथ ही जैसे ही वो अपना हाथ होली स्वॉर्ड की तरफ बढ़ाती है, तभी यहाँ से गॉड आ जाते हैं और उसे उस स्वॉर्ड से दूर कर देते हैं और कहते हैं, लोग स्वॉर्ड को ही अनमोल समझते हैं, पर उन्हें स्वॉर्ड के नीचे जो सील है उसकी बुराई और डार्कनेस के बारे में बिल्कुल भी पता नहीं है। एक बार सील हट जाने के बाद ये विनाशकारी होगा, इसलिए सी गॉड एंजल गॉड को इस स्वॉर्ड को उठाने से मना करते हैं। जो सुनकर एंजल गॉड कहती है, तुम ऐसे रिएक्ट मत करो जैसे कि तुम सबकी चिंता कर रहे हो, तुम एक स्वार्थी हो, हम एक दूसरे को सदियों से जानते हैं और मैं तुम्हारी रिस्पेक्ट करती हूँ, फिर भी तुम नहीं चाहते हो कि मैं तुम्हारे आगे गॉड बनूं, इसलिए तुम मुझे रोकना चाहते हो, पर ऐसा कभी नहीं होगा। जो कहने के साथ ही वो सी गॉड पर अटैक करने आगे बढ़ती है, जिस पर सी गॉड कहते हैं, तुम गॉड बनने के चक्कर में अंधी हो चुकी हो, तुम्हें पता नहीं है आगे क्या होने वाला है। जिसके साथ ही सी गॉड अपनी वाटर पावर से एंजल गॉड को एक जगह पर रोक लेते हैं और कहते हैं, तुम नहीं जानते तुम्हारी इस गलत हरकत से सभी जीवों को कितना नुकसान पहुंचेगा। पर यह सुनने के बाद भी एंजल गॉड अपने आप को छुड़ा लेती है और सीधी होली स्वॉर्ड को बाहर निकालने लगती है और सी गॉड से कहती है, इस दुनिया में जो बुराई पनप रही है उसे मैंने और तुमने एक साथ देखा है, और अगर मैं एक गॉड बन जाती हूँ तो मैं इन सभी को दूर कर सकती हूँ और इंसानों को प्रोटेक्ट कर सकती हूँ। जो कहने के साथ ही ये बंदी एंजल स्वॉर्ड को बाहर निकाल लेती है, जिससे एंजल स्वॉर्ड के नीचे बनी सील टूट जाती है और इसके नीचे सील की गई डार्कनेस आजाद होने लगती है। जो देखकर सी गॉड कहते हैं, तुमने जो किया है तुम इस पर पछताओगी। वहीं ये सुनकर एंजल गॉड कहती है, तुमने हमारी फ्रेंडशिप को धोखा दिया है, अब भविष्य में जो होगा उसके लिए मुझे ब्लेम मत करना। और इसी के साथ इन दोनों के रास्ते हमेशा के लिए अलग हो जाते हैं। और मैं तो यहाँ पर एंजल गॉड को देवमानुष समझ रहा था, पर साली यही असली मुसीबत की जड़ निकली। इसने ही डार्कनेस को आजाद किया और अब डार्क साइड कियान रैक्शवे से कहती है, तुमने देखा एंजल ने भी गॉड बनने के लिए अपनी डिजायर्स को चुना और इस तरह से गॉड बन गई, और एक तुम हो जो मुझे अवॉइड कर रही हो, यही तुम्हारी नाकामी का कारण है। इसके साथ ही डार्क साइड अपनी बातों से कियान रैक्शवे को अपने वश में करने लगती है और कहती है, जैसा मैं करती हूँ बिल्कुल वैसा ही करो, तुम्हारे पास एक ऐसा साथी जरूर होना चाहिए जो तुम्हें कभी धोखा नहीं दे। डार्क साइड चिकनी चुपड़ी बातें करके कियान रैक्शवे को अपने वश में करने ही लगती है कि तभी एंजल लाइट चमकती है और कियान रैक्शवे डार्क साइड को अपने से दूर कर देती है और उसे कहती है, गॉड ऑफ ओशियन ने एंजल गॉड के डिटर्मिनेशन को कभी समझा ही नहीं और नहीं तुमने ये समझा। तुम बस मुझे अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए एक पपेट की तरह समझती हो और तुम चाहती हो कि मैं तुम्हारे साथ रहूं, क्या मजाक है। और इसके साथ ही कियान रैक्शवे एंजल लाइट को डार्क साइड पर डालने लगती है, जिससे उसकी बॉडी जलने लगती है और उस पर डार्क साइड कहती है, तुम ये क्या कर रही हो, इसे रोको, मैं तुम्हारे साथ हूँ। मैं जो दर्द सह रही हूँ वो तुम पर भी रिफ्लेक्ट होगा। इसके साथ ही हम देखते हैं जैसे जैसे डार्क साइड जल रही होती है वैसे ही उसका दर्द कियान रैक्शवे को भी हो रहा होता है, पर कियान रैक्शवे रुकती नहीं है और डार्क साइड को जलाने लगती है, जो देखकर डार्क साइड रोते हुए कहती है, मैं कभी भी तुम्हें कंट्रोल करने की कोशिश नहीं करूंगी, मुझे जाने दो, मैं हमेशा तुम्हारा साथ दूंगी। जिस पर कियान रैक्शवे कहती है, और भला मैं तुम पर भरोसा क्यों करूं, तुम्हें तो एंजल लाइट में राख में बदल जाना चाहिए। जिसके साथ ही कियान रैक्शवे एंजल लाइट से अपनी डार्क साइड को तड़पा तड़पा कर खत्म कर देती है, जिससे उसकी बॉडी से तेज लाइट निकलती है, जिससे तानसेन दूर हो जाता है। और कियान रैक्शवे कहती है, इस दुनिया में सब कुछ केवल मेरे द्वारा ही निर्धारित किया जा सकता है। जो कहने के साथ ही कियान रैक्शवे और भी तेजी से तानसेन पर अटैक करने लगती है, जिसे देखकर तानसेन समझ जाता है कि इसकी स्ट्रेंथ और स्पीड पहले से भी बढ़ चुकी है, पर इसकी सोल पावर में कोई बदलाव नहीं हुआ है। लगता है ये मेंटालिटी चेंज हुई है। यहाँ तानसेन के लिए कियान रैक्शवे के अटैक्स को रोकना पहले से भी ज्यादा मुश्किल होता जा रहा होता है। और फिर तानसेन कहता है, मैंने 3 सोल रिंग्स को फोर्सफुली एब्जॉर्ब किया है। उस सोल पावर को मुझे अपनी बॉडी में एडजस्ट करने के लिए मुझे मेडिटेट करना होगा, जो मैं जल्दी से कर सकता हूँ। जो कहने के साथ ही तानसेन तेजी से कियान रैक्शवे से दूर जाने लगता है। तभी कियान रैक्शवे उसके पीछे आते हुए कहती है, तानसेन अब मेरे दिल में कोई बाधा नहीं है, इसलिए तुम मुझे कभी नहीं हरा पाओगे। जिसके साथ ही कियान रैक्शवे बहुत ही तेजी से तानसेन पर लगातार पावरफुल अटैक्स करने लगती है, जिन्हें रोकने में तानसेन की भी हालत खराब होने लगती है। यहाँ तक कि इन अटैक्स को देखने में ससुरा मुझे भी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा होता है, तो तानसेन क्या चीज है। अब ये सब देखकर तानसेन का पारा हाई होता है और फिर वो अपनी मार्शल सोल का इस्तेमाल करने लगता है और यहीं पर ये पार्ट खत्म हो जाता है। अगले पार्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाओ और देखो और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, प्लीज सब्सक्राइब करें।